एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे हैं। और आज एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ के ऊपर मैं बात करने वाला हूं जो कि आपकी एग्ज़ाम से रिलेटेड है। देखिए, विश्वविद्यालय की परीक्षाएं जो हैं उनके ऊपर अभी जो है निर्णय लेना काफ़ी मुश्किल हो रहा है, क्योंकि आपकी जो सिलेबस है वो भी पूरा करवाया नहीं गया था। तो इस हाल में वो एग्ज़ाम किस तरह से लें। देखिए, जिस यूनिवर्सिटी में यदि सिलेबस पूरा हो जाता तो एग्ज़ाम ले लेते, और एग्ज़ाम लेते वो किस तरीके से लेते, किस पैटर्न पर लेते, ये भी आपको मैं इसी में बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो उससे पहले आप अपने चैनल science Foundation को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर आल दबा लीजिएगा। और इस चैनल पर आपकी क्लासेज भी होती हैं, जो क्लासेज आपको प्लेलिस्ट में मिलेगी वहाँ पर चेक कर सकते हैं आप। और रेगुलर क्लासेज आपकी अब होने वाली है। बस एक बार आपका ये क्लियर हो जाए कि आपकी एग्ज़ाम है वो किस टाइप से होगी और एग्ज़ाम होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए, प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह करनी होगी तैयारी। और मैं आपको ये बता दूं, ये न्यूज़ जो है सौ परसेंट सच है। ये देखिए, आप जो आप देख सकते हैं वहाँ पे जाके अमर जो अमृत विचार बरेली का न्यूज़पेपर आता है, अमृत विचार, उसके अंदर जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये न्यूज़ जो है मिल जाएगी। अब देखिए, यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात ये है कि स्नातक व स्नातकोत्तर में एक विषय का एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय होगा और शिक्षक और विद्यार्थियों को करनी होगी मेहनत। इसके अंदर देखिए, शिक्षक और विद्यार्थियों को मेहनत करनी होगी, क्योंकि जो एग्ज़ाम का जरिया है वो बदला जा रहा है। और सौ परसेंट जो है ये यूनिवर्सिटी यूपी के अंदर क्या है कि ऑनलाइन क्लासेज भी चालू कर दी थी और एग्ज़ाम से पहले उनका मतलब सिलेबस लगभग लगभग पूरा हो गया था, इस वजह से वहाँ पर एग्ज़ाम हो सकती है। आज दिन में भी काफ़ी न्यूज़ आई थी कि जो है यूपी के अंदर एग्ज़ाम ली जा सकती है, सौ परसेंट चांसेज हैं एग्ज़ाम लेने के। अब देखिए, इसको मैं आपको पूरा फटके सुनाता हूँ, इसके अंदर क्या है क्या नहीं है, ये आप सब कुछ इसमें क्लियर कर लीजिएगा। देखिए, यूपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षाओं को लेकर तो शासन ने निर्णय ले लिया, लेकिन अभी स्नातक और स्नातकोत्तर की कक्षाओं को लेकर असमंजस है। सभी अभी तक जो तैयारी चल रही है उससे साफ है कि अंतिम वर्ष की परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। अंतिम वर्ष की परीक्षाओं में एक विषय का एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय तैयार किया जाएगा। यदि बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र तैयार किया गए तो एक तरफ शिक्षक को प्रश्न पत्र तैयार करने तो दूसरी तरफ छात्रों को इसे हल करने में काफ़ी मेहनत करनी होगी। इस तरह की परीक्षाएं प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह होगी, जिससे छात्र को अधिक तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि नंबर कम आने पर उनका प्रतिशत कम हो जाएगा। रुहेलखंड विश्वविद्यालय में अभी तक स्नातक व परास्नातक की परीक्षाओं में जो प्रश्न पत्र तैयार किए जाते थे उनमें अधिकतम पाँच प्रश्न ही बहुविकल्पीय होते हैं थे।
अति लघु, लघु और विस्तृत प्रश्न पूछे जाते थे। इस तरह के प्रश्न पत्र विश्वविद्यालय परिसर व संबंध महाविद्यालयों से जुड़े शिक्षक प्रत्येक वर्ष तैयार करते आ रहे थे। पहले एक विषय के या दो या तीन अलग अलग प्रश्न पत्र तैयार किए जाते थे। इसमें पहले शिक्षकों ने सिर्फ प्रवेश परीक्षा के दौरान प्रवेश परीक्षा के दौरान जो बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र तैयार किए, लेकिन इसमें अधिकांश विज्ञान विषय से संबंधित रहे। ऐसे में वह शिक्षकों की पहली बार एक विषय में अलग अलग प्रश्न पत्रों का समायोजन कर एक ही प्रश्न पत्र तैयार करना होगा। छात्रों छात्रों की बात करें तो तो बहुविकल्पीय अति लघु, लघु और विस्तृत प्रश्न होने के चलते छात्रों के प्रश्न पत्र हल करने में अधिक दिक्कत नहीं होती थी। कई छात्रों तो कई छात्र तो कुछ दिनों की पढ़ाई करके ही पास हो जाते थे। इनमें सबसे ज़्यादा छात्र व्यक्तिगत फॉर्म भरकर परीक्षा देने वाले होते हैं, क्योंकि वह परीक्षा के दौरान ही गैस पेपर से तैयारी करते थे। अब इसमें सबसे ज़्यादा हानि है जो स्टूडेंटों की है, क्योंकि आप सभी को पता हो तो अपने बहुविकल्पीय जो क्वेश्चन होते हैं अर्थात बड़े क्वेश्चन होते हैं, उनको अपन लगभग लगभग यदि कोई क्वेश्चन आता है उसका अपन को फिफ्टी परसेंट तो याद रहता है और फिफ्टी परसेंट आप अपनी तरफ से लिख देते हैं, अर्थात उस क्वेश्चन को बिल्कुल सौ परसेंट अपन कर देते हैं और उससे एग्जामिनर जो है वो भी उस क्वेश्चन को लगभग पूरा नहीं पढ़ता है और उस क्वेश्चन के जो है नंबर वो दे देता है। तो इस तरह से जब बच्चे हैं वो पास हो जाते थे, गैस पेपर वगैरह पढ़कर पास हो जाते थे। यदि एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज किया जाता है और वो एग्ज़ाम का पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन से लेते हैं तो फिर दिक्कत खड़ी हो जाएगी, क्योंकि इसमें स्टूडेंट को पढ़ाई है जो काफ़ी गहराई से करनी पड़ेगी, क्योंकि ऑप्शन आएंगे, ऑप्शन वैसे ही क्लिक नहीं किए जा सकते, जैसे कंपटीशन तैयारी करनी होती है वैसे होता है। परंतु मैं आपको बता दूं ऐसा बिल्कुल नहीं किया जाएगा, क्योंकि ऐसा करने से तो काफ़ी जो है यूनिवर्सिटी का जो रिजल्ट है बहुत कम चल जाएगा, बहुत कम जाएगा और स्टूडेंटों को काफ़ी दिक्कत होगी। इस वजह से ऐसा नहीं किया जाएगा। आपकी एग्ज़ाम होगी या तो ओपन बुक एग्जामिनेशन से होगी या फिर एग्ज़ाम जो है आपकी ऑफलाइन होगी, पर एग्ज़ाम होगी आपकी तो ये नहीं होगी, इस तरह से नहीं होगी। आप नो टेंशन रहिए। और एग्ज़ाम कब होगी ये सभी स्टूडेंट असमंजस में, परंतु एग्ज़ाम जो है बिल्कुल क्लियरली मैं आपको बता दूं, एग्ज़ाम आपकी लगभग दस दिन के अंदर पता चल जाएगा, दस जून के अंदर पता चल जाएगा। अभी कमेटी, प्रत्येक विश्वविद्यालय ने कमेटी घोषित कर दी है और वो सब कुछ इसी में लगे हुए हैं कि वो कैसे रिजल्ट आपका निकालें। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जो न्यूज़ है वो समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। एक छोटी सी और बता दूं मैं कि कोरोना की वजह से पढ़ाई न होने से भी दिक्कत, इस वर्ष छात्रों के सामने एक और दिक्कत है, क्योंकि कोरोना की वजह से उनकी पढ़ाई जो है सही से नहीं हो पाई। भौतिक कक्षाओं का संचालन कुछ दिन ही हुआ और ऑनलाइन कक्षाओं में कई महाविद्यालयों के शिक्षक द्वारा पढ़ाई नहीं पूरी कराई गई। कई छात्रों तो ऑनलाइन कक्षाओं में शामिल ही नहीं हुए। देखिए गांव के जो स्टूडेंट हैं वो ऑनलाइन कक्षा में बिल्कुल शामिल नहीं हुए थे।
और जो शहरी स्टूडेंट हैं वो ज़रूर शामिल हुए होंगे, उनमें से भी कोई तो नहीं हुए थे, किसी को तो पता ही नहीं था कि ऑनलाइन क्लासेज भी चलाई गई। और ऐसे उन्हें परीक्षा के दौरान अधिक तैयारी करनी होगी। तैयारी न होने पर छात्रों के परिणाम पर भी असर पड़ेगा और उनका प्रतिशत भी कम हो जाएगा। हालांकि शिक्षक ऑनलाइन क्लास में पाठ्यक्रम पूरे होने का दावा कर रहे हैं, लेकिन विद्यार्थियों की तैयारी कितनी है ये बाद में पता चलेगा। देखिए, सब जो टीचर हैं वो दावा कर रहे हैं कि उनका जो कोर्स है पूरा करवाया गया है, परंतु स्टूडेंटों को तो पता ही नहीं था कि उनको ऑनलाइन क्लासेज भी चलाई गई थी। आगे देखिए, रुहेलखंड विश्वविद्यालय जब अब तक मात्र पाँच प्रश्न ही पूछे जाते थे, बहुविकल्पीय व्यक्तिगत फॉर्म भरने वाले छात्रों को भी की भी होगी परीक्षा की परेशानी होगी परीक्षा देने में। तो जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले क्लास में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि जो स्टूडेंट हैं उनके पास ये वीडियो पहुंचे और उनके जो एस एम एन एस में है उनकी एग्ज़ाम किस टाइप से होगी तो सब क्लियर कर सकें। क्योंकि जो है आपकी एग्ज़ाम यदि होती है तो आप क्लास अपने चैनल science Foundation पे से ले सकते हैं, क्योंकि मैंने उतना सिलेबस क्लियर करवा रखा है जितना कि आपके एग्ज़ाम के अंदर आएगा। और मैं इस बात की तो आपको गारंटी देता हूँ कि अपने जो एग्ज़ाम के अंदर जो सिलेबस आएगा उतना मैंने करवा रखा है, उससे बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो आप सिर्फ क्लास वगैरह लीजिएगा, सिर्फ पाँच या दस दिन का वेट कीजिए, उसके अंदर आपको पता चल जाएगा कि आपकी एग्ज़ाम होगी या कैसे होगी, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सिर्फ दस दिन का वेट, दस जून तक रहिए, दस जून तक देखते हैं यूजीसी क्या निर्णय निकालती है, वो सब कुछ मैं आपको इस पर बता दूंगा। और काफ़ी बच्चे हैं जो बोलते हैं कि ये फेक न्यूज़ है, पुरानी न्यूज़ है, तो भाई देखिए हम भी जो है न्यूज़पेपर से ही न्यूज़ लेते हैं। न्यूज़पेपर के अंदर जो आती है वही न्यूज़पेपर से हम वहाँ से कट करके इसको ले लेते हैं। और ये तो है नहीं कि मैं आपको फेक न्यूज़ देकर मेरे जो स्टूडेंट हैं उनको गुमराह करूँगा, क्योंकि आप आपकी वजह से जो है अपना चैनल है, सही है, आपके वजह से ही चैनल है, तो मैं आपको क्यों जो है झूठी न्यूज़ दूंगा, मैं बिल्कुल क्लियरली सही न्यूज़ दूंगा। और जो बच्चे बोलते हैं उनको बोलने दो, वो उनकी इच्छा है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।